nagpur सहित विदर्भ के कई हिस्सों में 28 और 29 दिसंबर के बीच बारिश होने की आशंका है। गरज चमक के साथ होने वाली आकस्मिक बारिश को लेकर मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। ऐसे में दिन के तापमान में गिरावट आ सकती है।
मौसम विभाग के अनुसार वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर उत्तर पूर्व राजस्थान से होते हुए विदर्भ, मध्य प्रदेश तक दिख रहा है। वहीं बिहार और आसपास के क्षेत्र में साइक्लोनिक सर्कुलेशन भी तैयार हो रहा है। इसी वजह से ठंड के बीच बारिश होने के आसार बन गए। ऐसे में किसानों को सतर्क रहना पड़ेगा। बारिश थमने के बाद नए वर्ष में विदर्भ के अधिकांश हिस्सों में भीषण ठंड पड़ने के आसार हैं। nagpur में पिछले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान एक डिग्री चढ़कर 14.4 डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा, जबकि दिन में हल्के बदरीली मौसम की वजह से अधिकतम तापमान शून्य दशमलव छह डिग्री की गिरावट के साथ 28 डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा। 12.6 डिग्री के साथ गोंदिया पूरे विदर्भ में सबसे ठंडा रहा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.